Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ सांभर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसको आप इडली, अप्पे, डोसा के साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए चालू करते हैं। सबसे पहले मैंने कुकर को गैस पे चढ़ा लिया था और मैंने यहाँ डाला है दो चम्मच ऑयल, एक प्याज जिसे मैंने लंबा काट लिया था। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। प्याज पक चुके हैं तो अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी हम, टमाटर गलने तक हम इसे पकाएँगे। टमाटर गल चुके हैं हमारे तो अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। इसे भी हम पका लेंगे और हम इसमें अब वेजिटेबल डालेंगे आलू, शिमला मिर्च, Beans और फूलगोभी। फिर मैंने यहाँ डाला है लाल Lal Mirch पाउडर, हल्दी, नमक और गरम मसाला। फिर मैंने यहाँ मिक्स कर लिया है। फिर मैंने यहाँ आधी कटोरी Tuar dal धोकर डाल दी है। फिर मैंने यहाँ पे दो कटोरी पानी डाला है ताकि दाल और सब्जियाँ पक जाए। फिर यहाँ पे हम कुकर का ढक्कन बंद कर लेते हैं और तीन सीटी होने तक पका लेंगे। तीन सीटी हो चुकी है, अब हम हमारे कुकर को खोल लेते हैं और सब्जी और दाल पक चुकी है तो हम इसे अच्छे से प्लेन मैश कर लेंगे। मैश हो चुका है तो सांभर बनाने के लिए गैस ऑन कर लेंगे और कुकर को गैस पर चढ़ा लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे पानी और मैंने यहाँ इमली को भिगो के रखा था, इमली का पानी डाल देंगे स्वाद के लिए। फिर हम यहाँ पे तड़का रेडी कर लेते हैं हमारे सांभर के लिए। तो तेल, राई, हींग, कड़ी पत्ता और मिर्ची डालकर तड़के को रेडी करते हैं। आप यहाँ Lal Mirch भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हम इसे हमारे सांभर में डाल देंगे। हमारा सांभर हो गया यहाँ रेडी। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे और सर्व कर देंगे। हमारा सांभर हो गया है रेडी। आप इसे इडली अप्पे के साथ खा सकते हो। Thank you for watching.